कहानी की शुरुआत में एक आदमी और उसके लड़के को दिखाया जाता है, जो समुद्र किनारे फिशिंग करने आए होते हैं। तभी लड़के के फिशिंग रॉड में कोई भारी चीज़ फंस जाती है। अब इनको लगता है कि यह कोई बड़ी मछली है, लेकिन यह तो गाय का कटा हुआ सिर होता है। अब इनको समझ नहीं आता कि यह चीज़ यहाँ पर कैसे आ गई। तभी अचानक से इनके सामने कोई बहुत बड़ी चीज़ आती हुई नज़र आती है, जिसको देख दोनों हैरान हो जाते हैं। अब यह चीज़ जैसे ही बाहर आती है, फिर पता चलता है यह तो एक बहुत बड़ी शार्क है, और फिर यह ज़मीन से होते हुए वापस पानी में चली जाती है, जो की एक बहुत अजीब बात होती है। इसके बाद कहानी तीन दिन पीछे जाती है और हम पानी के अंदर बने एक लेबोरेटरी को देखते हैं, जहां के डॉक्टर और साइंटिस्ट पोसाइडन प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे होते हैं। फिर हमारी मुलाकात मिस्टर कीन से होती है, जिसके अंडर में पोसाइडन प्रोजेक्ट चल रहा है। कीन अपने इन्वेस्टर्स को बताता है कि शार्क में एंटी कैंसर मटेरियल होता है, जिसकी मदद से हम कैंसर की दवा बनाने वाले हैं और हम शार्क में ऐसा जेनेटिक मॉडिफिकेशन करने वाले हैं, जिससे कि हमें वो मटेरियल लगातार मिलता रहे। इस पर एक इन्वेस्टर कहता है कि लेकिन यह चीज़ तो बहुत खतरनाक भी हो सकती है, लेकिन कीन को अपने एक्सपेरिमेंट पर पूरा भरोसा है। इसके बाद एक डॉक्टर कंट्रोल मशीन को दिखाता है, जिसकी मदद से यह लोग अपने शार्क को कंट्रोल करते हैं। लेकिन इसके अलावा यहाँ पर इन्होंने इथन को रखा है, जो शार्क के बारे में बहुत अच्छे से जानता है। फिर कीन इथन से शार्क को यहाँ बुलाने के लिए कहता है। इसके बाद इथन एक मछली को टैंक के ऊपर ले जाता है, जहाँ शार्क अचानक से आकर इसको खा जाती है। लेकिन अब इसे देखने के बाद सबकी हालत खराब हो जाती है, जबकि शार्क फिर यहाँ से वापस चली जाती है। इसके कुछ समय बाद कीन एक्सपेरिमेंट के तीसरे फ़ेज़ को शुरू करने के लिए कहता है। इस पर सीएन कहती है कि लेकिन अभी तक हमें लेटेस्ट एक्सपेरिमेंट का रिज़ल्ट नहीं मिला, इसलिए इतनी जल्दी ऐसा कुछ करना खतरनाक भी हो सकता है। लेकिन कीन को किसी बात की चिंता नहीं होती और वो तीसरे फ़ेज़ को शुरू कर देने के लिए कहता है। इसके बाद सभी लोग शार्क में जीन ट्रांसफ़र के लिए तैयार हो जाते हैं। फिर यहाँ से एक मशीन भेजी जाती है, जो शार्क में नए जीन को इंजेक्ट कर देती है, लेकिन इस दौरान इसका नेचर बदल जाता है। फिर भी किसी तरीके से यह एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल हो जाता है और इस बात से सभी खुश होते हैं। लेकिन दूसरी तरफ़ शार्क में अजीब से बदलाव होने लगते हैं। फिर सीएन जब ग्लास के पास खड़ी रहती है, तभी शार्क इसके तरफ़ आने लगती है। लेकिन जब सीएन देखती है तो शार्क वहाँ नज़र नहीं आती। तभी यहाँ पर कीन आता है और सीएन से कहता है कि मैं योयो को बाहर लेकर जा रहा हूँ, जब तुम फ्री होना तो इसको पिकअप कर लेना। इसके बाद हम एक दूसरे डॉक्टर को फ़ोन पर बात करते हुए देखते हैं। तभी अचानक से इमरजेंसी अलर्ट ऑन हो जाता है। यह देख डॉक्टर तुरंत ही सभी को यहाँ पर बुलाता है। इसके बाद सब काफ़ी परेशान हो जाते हैं, क्योंकि शार्क का हेल्थ इंडिकेटर अचानक से ड्रॉप होने लगा है। यह देखते ही सीएन शार्क को सिग्नल वेव से अट्रैक्ट करने लगती है, लेकिन अब उसका हार्ट रेट बिल्कुल डाउन हो जाता है और अब सबको लगता है कि शार्क मर गई। लेकिन तभी अचानक से शार्क एक डॉक्टर को मार देती है, जिसके बाद सब काफ़ी डर जाते हैं और इस टैंक को तुरंत बंद कर देते हैं। लेकिन अब किसी को समझ नहीं आता कि शार्क अचानक से लोगों को क्यों खाने लगी। तभी इथन भी यहाँ पर आ जाता है और पूछने लगता है कि तुम लोगों ने उसके साथ क्या किया था। इस पर एक डॉक्टर बोलता है कि तुम्हें इस बारे में जानने का कोई अधिकार नहीं है। तभी सीएन बताती है कि शार्क प्रेग्नेंट हो गई है, लेकिन अब इस बात पर किसी को यकीन नहीं होता, क्योंकि असल में यह शार्क मेल होता है। इसके बाद शार्क ग्लास के ऊपर अटैक करने लगती है। फिर यह लोग सोचते हैं शार्क इस बुलेट प्रूफ ग्लास को नहीं तोड़ पाएगी, लेकिन अगले ही पल शार्क इसे तोड़ देती है। अब यहाँ सब कुछ इतना अचानक से होता है कि कोई भी खुद को नहीं संभाल पाता।
और इस पूरी जगह में पानी भर जाता है। फिर कुछ देर बाद सभी लोग पानी से बाहर आते हैं, लेकिन अब सबकी हालत खराब हो चुकी होती है। इसके बाद इथन सभी को आवाज़ करने से मना करता है। तभी इसी बीच शार्क यहाँ पर आ जाती है और एक लड़की गलती से पानी में गिर जाती है, जिसके बाद शार्क इसको मार देती है। तभी इसमें से एक और डॉक्टर आवाज़ करने लगता है, जिसके बाद शार्क इसे पानी में गिराने की कोशिश करने लगती है। इसी बीच मौका पाकर इथन ट्रैंकुलाइजर लेने जाता है, लेकिन बदकिस्मती से इसका दरवाज़ा लॉक होता है। फिर इथन यहाँ की बुलेट प्रूफ ग्लास को तोड़ने लगता है, जिसके बाद इसकी आवाज़ सुनकर शार्क इस तरफ़ आने लगती है। लेकिन इथन खुद को शार्क से बचा लेता है और तभी मोंटी एक रस्सी की मदद से इसको खींच लेता है। फिर इथन शार्क पर ट्रैंकुलाइजर शूट करता है, लेकिन इसका निशाना मिस हो जाता है। तभी शार्क अचानक से मोंटी की तरफ़ जाने लगती है। यह देख इथन तुरंत शार्क पर ट्रैंकुलाइजर लगा देता है, जिस वजह से शार्क मोंटी के पास पहुँचने से पहले बेहोश हो जाती है। अब इथन यहाँ से निकलने का प्लान बनाता है, लेकिन अभी भी बहुत से लोग डर रहे होते हैं, क्योंकि शार्क अभी भी पानी के अंदर थी, जो कभी भी होश में आ सकती है। लेकिन इसके अलावा इनके पास दूसरा ऑप्शन भी नहीं था, इसलिए इन लोगों को पानी में उतर कर आगे बढ़ना पड़ता है। तभी इसी बीच एक लड़की की बॉडी से ब्लड आने लगता है, जिसके स्मेल से शार्क होश में आ जाती है और इस लड़की को मार डालती है। यह देखते ही सभी की हालत खराब हो जाती है और चश्मे वाला आदमी खुद को बचाने के लिए एक दूसरे आदमी को शार्क के सामने भेज देता है। फिर यह लोग दरवाज़ा ओपन करने की कोशिश करते हैं, लेकिन दरवाज़ा ओपन नहीं होता, क्योंकि वो पूरी तरह से लॉक हो चुका था। फिर इनको वेंट के रास्ते बाहर निकलने का आइडिया आता है और फाइनली सभी लोग इस रास्ते से बाहर आ जाते हैं। अब इनको लगता है कि खतरा इनसे दूर हो चुका है, लेकिन तभी इनकी नज़र यहाँ पर दरार के ऊपर जाती है और यह लोग समझ जाते हैं कि अभी भी ज़रूर कोई गड़बड़ है। तभी अचानक से सियोन को योयो के बारे में याद आता है। फिर हम उसे एक झूले पर खेलते हुए देखते हैं। तभी अचानक से इसके पीछे कुछ हलचल होने लगती है और फिर शार्क उड़ते हुए ज़मीन पर आ जाती है। अब योयो इसे देखकर काफ़ी डर जाती है और खुद को बचाने के लिए पाइप के अंदर घुस जाती है, लेकिन शार्क इस जगह को भी तोड़ डालती है और फिर से योयो को मारने के लिए उसका पीछा करने लगती है। लेकिन तभी इथन आकर इसको बचा लेता है और फिर सीएन के साथ यहाँ से भागने लगता है। अब इथन बाकी लोगों के पास जाकर उनको भागने के लिए कहता है। पहले तो इनको कुछ समझ नहीं आता, लेकिन जब इनकी नज़र ज़मीन पर दौड़ रही शार्क पर जाती है, सभी की हालत खराब हो जाती है और यह लोग भी तुरंत यहाँ से भागने लगते हैं। तभी इसी बीच एक आदमी नीचे गिर जाता है, जिसके बाद शार्क इसको पकड़ लेती है। यह देख इसका साथी इसको बचाने की कोशिश करता है, लेकिन आखिरकार वो इसमें फेल हो जाता है और शार्क आदमी को लेकर चली जाती है। इसके बाद इथन सभी को एक जगह पर छुपा देता है और खुद शार्क के सामने भागने लगता है। फिर शार्क जैसे ही अटैक करने आती है, वो एक जगह पर लटक जाता है और शार्क नीचे चली जाती है। फिर सीएन और मोंटी इसको बाहर निकालते हैं और तुरंत यहाँ से भाग जाते हैं। इसके बाद सभी लोग एक जगह पर रेस्ट करने के लिए रुकते हैं। फिर इथेन इन लोगों से पूछता है कि आखिर तुम लोगों ने शार्क के साथ किया क्या है। तब सीएन रिवील कर देती है कि हमने शार्क के जिन में केचुए का जिन मिलाया है, जिसकी वजह से जिन म्यूटेशन हुआ है और शार्क ज़मीन पर भी चलने लगी है। इसी बीच चश्मा वाला डॉक्टर देखता है कि इनके साथ वाला एक आदमी जख्मी है और समझ जाता है कि शार्क इसके ब्लड के स्मेल की वजह से ही इनका पीछा कर रही है। फिर वो इसको मरने के लिए यहीं पर छोड़ने की बात करने लगता है, लेकिन कोई भी इसके लिए तैयार नहीं होता। तभी इसी वक्त शार्क यहाँ पर आ जाती है और जख्मी आदमी को खा जाती है। फिर यह लोग अपनी जान बचाने के लिए भागने लगते हैं, जिसके दौरान इथन सीएन को जख्मी होने से बचाता है। लेकिन इसी वक्त चश्मे वाला आदमी शार्क के सामने गिर जाता है। यह देख योयो इसकी हेल्प करने आती है, लेकिन जब आदमी देखता है कि शार्क उसके पास आने वाली है, वह योयो को उसके सामने गिरा देता है। लेकिन अब शार्क ब्लड के स्मेल की वजह से सबसे पहले आदमी के ऊपर अटैक करती है और उसको मार देती है। लेकिन इसके बाद शार्क योयो की तरफ़ आने लगती है, जिसके बाद सब काफ़ी परेशान हो जाते हैं। लेकिन तभी कीन अपने लोगों के साथ यहाँ पर आ जाता है, जो इस पर लगातार फायरिंग करने लगते हैं और फिर शार्क तुरंत यहाँ से भागने लगती है। फिर यह लोग इसको जाल में कैद करने की कोशिश करते हैं, लेकिन ऐसा कर पाना नामुमकिन था। तभी इथन इस पर ग्रेनेड फायर कर देता है, लेकिन फिर अगली बार वो जैसे ही फायर करने जाता है, कीन ऐसा नहीं होने देता। अब इस बात से इथन इस पर गुस्सा होने लगता है, लेकिन कीन किसी भी कीमत पर शार्क को ज़िंदा पकड़ना चाहता है और वो इसमें इथन की हेल्प माँगता है, लेकिन इथन इस बात के लिए तैयार नहीं होता। यह देखते ही कीन एक लड़की को शूट कर देता है और फिर सीएन पर भी गन पॉइंट कर देता है। अब इसके इस हरकत से इथन और भी गुस्सा होने लगता है, लेकिन अब कोई भी चीज़ इनके कंट्रोल में नहीं थी, इसलिए इथन को इसकी बात माननी पड़ती है। इसके बाद यह लोग एक बोट लेकर उसे खोजने निकल जाते हैं। फिर इनको पता चलता है कि शार्क ने बहुत से लोगों को मार दिया है। यह देख सीएन शार्क को ट्रैक करने की कोशिश करती है। फिर पता चलता है कि कुछ देर बाद वो सिटी में पहुँचने वाली है। इसके बाद हम शुरुआत वाला सीन देखते हैं, जहाँ शार्क समुद्र से निकलकर सिटी की तरफ़ आने लगती है। अब कुछ ही देर में शार्क चारों तरफ़ भयंकर तबाही मचाने लगती है और लोग अपनी अपनी जान बचाने के लिए भागने लगते हैं। इसके बाद शार्क एक छोटी लड़की के सामने आ जाती है और इसको मारने वाली होती है, लेकिन तभी सीएन सिग्नल वेव को एक्टिवेट कर देती है, जिसके वजह से शार्क इसी सिग्नल के तरफ़ अट्रैक्ट होने लगती है और लड़की को छोड़कर इनके तरफ़ आने लगती है। इसके बाद मोंटी एक मछली पर कोई सॉस लगाता है और एक मीट हुक में फंसाकर पानी में डाल देता है। तभी सीएन को सिटी वाली वीडियो मिलती है और अब सीएन इनसे बेट को बाहर निकालने के लिए कहती है, लेकिन अब शार्क यहाँ पर आ जाती है और मीट हुक इसके मुँह में फंस जाता है। इसके बाद शार्क बोट को खींचने लगती है, जिसके दौरान सीएन इसी के ऊपर बेहोश हो जाती है, जबकि बाकी लोग पानी के अंदर गिर जाते हैं। फिर शार्क बोट को ज़मीन पर लेकर आ जाती है, जहाँ ईथन भी नीचे गिर जाता है, लेकिन अब शार्क सीएन के साथ बोट को यहाँ से लेकर चली जाती है। इसके बाद सीएन जब होश में आती है तो खुद को किसी गुफा के अंदर पाती है। फिर वो कंट्रोलिंग डिवाइस निकालती है, लेकिन इसको शार्क का कोई सिग्नल नहीं मिलता। यह देख सीएन उसे सिग्नल भेजने लगती है। फिर इसे पता चलता है कि शार्क बिल्कुल इसी के पीछे है, लेकिन तभी किन के लोग यहाँ पर आ जाते हैं और शार्क के ऊपर फायरिंग करने लगते हैं। इसके बाद यह लोग इसे हाई वोल्टेज इलेक्ट्रिक शॉक देने लगते हैं, जिसकी वजह से शार्क बेहोश हो जाती है। फिर कीन शार्क के पास आता है और हंसने लगता है। वहीं इथन अब सीएन को लेकर यहाँ से जाने लगता है, लेकिन तभी कीन दोनों को रोक देता है और वो बताता है कि असल में मेरा मकसद एक बायो वेपन को बनाना था, जिसके बारे में मैं किसी को पता नहीं चलने देना चाहता। इसके बाद वो इन दोनों को मारने जाता है, लेकिन इसी वक्त शार्क होश में आ जाती है, जिसको देख सब काफ़ी डर जाते हैं और शार्क अगले ही पल कीन को मार देती है। यह देखते ही सब अपनी जान बचाने के लिए बाहर भागते हैं, लेकिन इसी वक्त शार्क इनके कुछ लोगों को मार देती है, जिसके दौरान इनके स्मोक वाले ग्रेनेड नीचे गिर जाते हैं और इसकी वजह से इनको कुछ भी नज़र नहीं आता। लेकिन शार्क इस चीज़ का फ़ायदा उठाती है और इन सभी लोगों को मारने लगती है। फिर लास्ट में एक आदमी बचता है, जो दो गन को एक साथ फायरिंग करने लगता है, लेकिन अब शार्क अचानक से बिल्कुल इसके पीछे खड़ी हो जाती है और अगले ही पल इसको भी मार देती है।
वहीं अब इथन शार्क को मारने का प्लान बनाता है। फिर वो सीएन के हाथों से कंट्रोल डिवाइस ले लेता है और यहाँ से भागने लगता है। इसके बाद शार्क इसी के तरफ़ आने लगती है। फिर सीएन कंट्रोलिंग डिवाइस को ऊपर उछालती है ताकि शार्क अपना मुँह खोल सके, लेकिन इस दौरान शार्क ज़्यादा ऊंचाई पर होती है, इसलिए इथन ग्रेनेड को उसके अंदर फायर नहीं कर पाता। इसके बाद शार्क सीएन के तरफ़ आने लगती है, जिसे देख सीएन और इथन दोनों डर जाते हैं। लेकिन इसी वक्त यहाँ मोंटी आ जाता है और एक मछली को हवा में उछाल देता है। इसके बाद शार्क जैसे ही इसको खाने आती है, इथन उसके अंदर बहुत से ग्रेनेड फायर कर देता है, जिसके वजह से इसके अंदर ब्लास्ट होते हैं और शार्क इस जगह पर मारी जाती है। लेकिन अब सीएन और मोंटी को इथन कहीं भी नज़र नहीं आता, जिसके बाद यह दोनों काफ़ी दुखी हो जाते हैं। लेकिन फिर इथन इनके पीछे खड़ा होता है, जिसको ज़िंदा देख सीएन काफ़ी खुश हो जाती है और इसको गले से लगा लेती है। लेकिन तभी हमें दिखाया जाता है कि लैंड शार्क ने अपने एक बेबी को जन्म दिया है और इसी के साथ मूवी।